दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप Paytm से अपने किसी भी बैंक अकाउंट को कैसे डिलीट कर सकते हैं या फिर कैसे रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने Paytm के अंदर अपने एक या एक से अधिक बैंक अकाउंट को जोड़ के रखा है यानी लिंक करके रखा है और आप चाहते हैं उनमें से किसी एक बैंक अकाउंट को या दो बैंक अकाउंट को या तीन बैंक अकाउंट को या फिर कितने भी बैंक अकाउंट आपने अपने Paytm के अंदर ऐड करके रखा है और आप चाहते हैं अपने किसी भी बैंक अकाउंट को या सभी बैंक अकाउंट को डिलीट करना, तो आज की इस वीडियो में 2024 का बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस बताया गया है, जिससे दोस्तों आप अपने Paytm के अंदर किसी भी बैंक अकाउंट को बहुत ही आसानी से रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, Paytm से अपने किसी भी बैंक अकाउंट को या सभी बैंक अकाउंट को रिमूव करने के लिए सबसे पहले आपको Paytm application को ओपन कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप Paytm application को ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों आपने Paytm के अंदर अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Paytm application का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप Paytm application को डाउनलोड कर सकते हैं और अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि Paytm के अंदर आप अपने बैंक अकाउंट को कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों, Paytm से किसी भी बैंक अकाउंट को रिमूव करने के लिए सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है, जो कि यहाँ पर लेफ्ट साइड के कोने में आपको देखने को मिल जाता है। तो आपको इसके ऊपर एक बार क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपका क्यूआर कोड शो होता है, ऊपर आपका ना, नाम जो है वो आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आपको पहले ही नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग्स, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको पेमेंट्स अकाउंट के अंदर आपको आपके सभी बैंक अकाउंट देखने को मिल जाएंगे। जिन जिन बैंक अकाउंट को आपने अपने Paytm के अंदर ऐड करके रखा है या फिर आपने क्रेडिट कार्ड को ऐड करके रखा है, डेबिट कार्ड को ऐड करके रखा है, वो वो सभी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर काफ़ी सारे बैंक अकाउंट को ऐड करके रखा हुआ है। अब मैं चाहता हूँ कि इनमें से किसी भी एक बैंक अकाउंट को डिलीट कर दूँ या फिर, या फिर रिमूव कर दूँ, या फिर मैं ये भी चाहता हूँ कि इनमें से सभी बैंक अकाउंट को मैं अपने Paytm से हटा दूं। तो इसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपको सभी बैंकों का नाम देखने को मिल जाएगा, जितने भी बैंक आप ऐड करके रखेंगे तो यहाँ पर आपको उस बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है जिस बैंक अकाउंट को आप Paytm से हटाना चाहते हैं। तो उदाहरण के लिए दोस्तों यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मेरा जो केनरा बैंक का अकाउंट है, जो बैंक अकाउंट है, इसे मैं हटा दूँ। तो इसके ऊपर दोस्तों आपको एक बार क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा, जहां पर दोस्तों आपके बैंक अकाउंट का नंबर, आईएफएससी कोड, सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाती है। अब दोस्तों वीडियो को आप यहां से ध्यान से देखना, यहाँ अगर आप स्किप कर देंगे, यहाँ से ध्यान से नहीं देखेंगे तो आप अपना बैंक अकाउंट रिमूव नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों आपको करना क्या है दोस्तों, ऊपर आपको कोने में यहाँ पर तीन डॉट दिखाई देगा, तीन बिंदी दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आपको रिमूव अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कंफर्म करने का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर दोस्तों आप येस वाले बटन पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो बैंक अकाउंट है वो बहुत ईजिली रिमूव हो जाएगा। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको तीन डॉट के ऊपर क्लिक करना है, रिमूव अकाउंट पे के ऊपर क्लिक करना है और येस के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका जो बैंक अकाउंट है वो रिमूव हो जाएगा। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं मेरा जो बैंक अकाउंट है वो रिमूव हो चुका है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जितने भी बैंक अकाउंट को चाहते हैं वो आपको यहाँ पर इस प्रकार से आप रिमूव करके अपने Paytm से रिमूव कर सकते हैं या फिर हटा सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप अपने Paytm से अपने किसी भी बैंक अकाउंट को कैसे रिमूव कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Good bye and take care.